स्वागत है दोस्तों Excellent Classes में। Excellent Classes की तरफ से मैं हरिओम गुप्ता आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसे कि आज हमने आपको पीडीएफ में साइंस के क्वेश्चन दिए थे जिनका सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं। तो आइए शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन नंबर वन। जैसे कि हमारे सुबह सात बजे Current Affairs का एक वीडियो, सुबह ग्यारह बजे Delhi police target live test और शाम को आठ बजे UP Lekhpal target test हम कंडक्ट कराते हैं। तो आज हम साइंस के टेस्ट का सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर प्रश्न नंबर एक। वह पौधे जिन्हें सामान्य तौर पर पेट्रोक्रॉप्स के रूप में जाना जाता है वह किससे रिच होते हैं, किसके धनी होते हैं? तो यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया था और इसका करेक्ट आंसर होगा option number B. Option number B में हमारा आएगा हाइड्रोकार्बन्स एंड लिपिड्स। आइए मैं आपको डिटेल से समझा दूं। हाइड्रोकार्बन एंड लिपिड्स, तो यहां पर ऑप्शन हमारे बी एंड सी दोनों ही सही हो जाएंगे। तो यहां पर आप राइट आंसर क्या टिक करेंगे? Option D, hydrocarbons and lipid both are rich in petrocrops. आइए मैं आपको डिटेल से समझा देता हूं पेट्रोक्रॉप्स होते क्या हैं। वह पौधे जिन्हें सामान्य तौर पर पेट्रोक्रॉप्स के रूप में जाना जाता है उसमें हाइड्रोकार्बन लिपिड्स पाए जाते हैं। अब आपको मैं बता दूं जैसे कि पेट्रोक्रॉप्स कौन से हैं, ऐसे जिनसे पेट्रोलियम्स बन सकते हैं, और पेट्रोलियम ईंधन में मुख्यतः क्या होता है? हाइड्रोकार्बन। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों ही सही हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर दो। यह question SSC JE UPPCS mains second paper में आया है। आपसे मैंने जैसे क्वेश्चन पेपर देते टाइम भी कहा था कि बहुत से ऐसे क्वेश्चन जो कई एग्जाम में रिपीट हुए हैं और आने वाली परीक्षाओं में भी आपको यह प्रश्न मिल सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैं आपके सामने लेके आया हूं। तो इन क्वेश्चन का राइट आंसर, कीट भक्षी पौधे जिसे मृदा में उगते हैं उसमें किस चीज़ की कमी रहती है? तो कीट भक्षी पौधे उस मृदा में उगते हैं जहां नाइट्रोजन की कमी रहती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही है। कीट भक्षी पौधे जिस मृदा में उगते हैं उसे नाइट्रोजन की कमी होती है। अतः ये पौधे आंशिक रूप से विविध पोषी, विविध पोषी से मतलब है जो अपने पोषक तत्वों की कमी अन्य माध्यम से भी पूरी करते हैं, जिन्हें हेट्रोट्रोफ्स कहा जाता है। तो ऑप्शन हमारा नाइट्रोजन, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर थ्री। यह आरआरबी लोको पायलट एग्जाम और Indian institute IAS pre GS उन्नीस सौ छियानवे का क्वेश्चन है। टमाटर के बीज सहित फलों का उत्पादन संभव है, यह किसके कारण संभव है, कौन सी विधि के कारण? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही है, पुष्पों पर हार्मोन छिड़कने से। आइए मैं आपको समझा दूं, पार्थिनोकोप द्वारा टमाटर के पुष्पों पर ऑक्सिन हार्मोन छोड़कर बीज रहित टमाटर उत्पादन संभव है। ऐसे टमाटर जिनमें बीज नहीं होंगे। यह मेनली उन लोगों के लिए होता है जिन्हें पथरी की समस्या है, उन्हें बीज रहित टमाटर बताए जाते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही है। आते हैं हमारे आज के क्वेश्चन नंबर चार पर।
ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर चार। यह बिहार एसआई एग्जाम और आईएएस प्री जीएस 2011 का क्वेश्चन है। जब किसी वृक्ष की छाल के आधार के आसपास गोलाकार चारों तरफ हटा दी जाती है तो यह वृक्ष धीरे धीरे सूख कर मर जाता है, ऐसा क्यों होता है? तो राइट राइट आंसर है डियर एस्पायरेंट, जड़ें ऊर्जा से वंचित रह जाती हैं, अर्थात जड़ों पर ऊर्जा नहीं पहुंचती है। तो हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, जड़ें ऊर्जा से वंचित रह जाती हैं। अब आपको मैं थोड़ा डिटेल्स में बता दूं, संवहनी पादपों दो प्रकार के ऊतक पाए जाते हैं, फ्लोएम और जाइलम। जैसे कि आप जानते हैं कि जो जमीन से जल और पोषक तत्व जड़ों के माध्यम से अवशोषित करके पौधे के हर भाग में पहुंचता है, तो इन किन के माध्यम से होता है? जल का फ्लो होता है जाइलम के द्वारा, और पोषक तत्व पत्तियों से और जो भोजन बनाता है पौधा वह पत्तियों से जड़ों तक फ्लोएम के माध्यम से आता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हमारा, जड़ें ऊर्जा से वंचित रह जाती हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फाइव, गन्ने में एक इच्छु शर्करा की मात्रा घट जाती है यदि। यह आरआरबी भोपाल जूनियर इंजीनियर और एसएससी जूनियर इंजीनियर प्री जीएस उन्नीस सौ तिरानवे का क्वेश्चन है। गन्ने में इच्छु शर्करा की मात्रा क्यों घट जाती है? तो आपने ऑप्शन नंबर बी यहां पर लगाया है जिन लोगों ने, उनका बिल्कुल सही है। पकने की अवधि में अगर पाला गिर जाए तो वहां पर इच्छु शर्करा की मात्रा कम हो जाती है। यह किस प्रकार की फसल है? तो यह नकदी फसल है, कैश क्रॉप। यह रहा आपकी क्वेश्चन नंबर छह, पेड़ पौधों में जाइलम मुख्यतः किसके लिए जिम्मेदार होते हैं? यह एमपी पुलिस एग्जाम, यूपीपीसीएस प्री एग्जाम 2015 का क्वेश्चन है। इसमें हमने पूछा था कि पेड़ पौधों में जाइलम मुख्यतः किसके लिए जिम्मेदार होते हैं? तो जाइलम किसके लिए जिम्मेदार होते हैं? जल के ट्रांसपोर्टेशन के लिए। जैसे कि मैंने पिछले क्वेश्चन की व्याख्या में बताया कि जल जाइलम से फ्लो होगा और जो हमारा आहार होगा, जो पौधा की पत्तियों में आहार बनता है, वह पत्तियों से फ्लोएम के माध्यम से जड़ों तक और अन्य भागों तक जाएगा। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर सेवन, संवहनी पौधों में ऊपर किस से जाता है? संवहनी पौधों में किससे जाता है? बिहार कांस्टेबल एग्जाम और बीपीएससी प्री 2011 का क्वेश्चन है। इसमें जो वैस्कुलर है, पौधों में पानी ऊपर कैसे जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा जाइलम टिश्यू से। जाइलम टिश्यू कैसे होते हैं या किसके सिद्धांत पर कार्य करते हैं? केशकत्व के सिद्धांत पर। केशकत्व का सिद्धांत क्या होता है? वाटर केशिका में सरफेस टेंशन के कारण ऊपर की तरफ उठता है। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर एट, SSC GD और यूपीपीसीएस प्री दो हज़ार छह का क्वेश्चन है। पेड़ की आयु का पता कैसे लगाया जा सकता है? यह बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, मोस्ट रिपीटिंग क्वेश्चन और बहुत ही आसान सा क्वेश्चन। तो यहाँ का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। उसके धड़ पर बलयों की संख्या, जितने वहां पर रिंग होंगे उनकी संख्या को गणना करके हर साल में पौधे की बलय, जो उसका तना होता है उसके एक बलय की संख्या बढ़ जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा।
ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर नाइन, केसर होता है। केसर किस प्रकार से होता है? दिल्ली पुलिस एग्जाम और यूपी पीसीएस प्री जीएस 2002 का क्वेश्चन है। केसर सूखा मिश्रण किससे होता है? फूल और बीज के मिलाने वाले भागों से उसका सूखा मिश्रण ड्राई पाउडर होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। है रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से किस पौधे में फूल नहीं होता है? यूपीपीसीएल एग्जाम में आया था यह, और यूपी पीसीएस जीएस उन्नीस सौ इक्यानवे का भी क्वेश्चन है। किस पौधे में फूल नहीं होता है? तो राइट आंसर है यहाँ पर फर्न। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर ग्यारह, लाल बर्फ होती है जिसमें किसकी विद्यमानता के कारण लाल बर्फ होती है? तो यह हरित शैवाल के कारण। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। लाल बर्फ का कारण है एक प्रकार का हरित शैवाल, जिसे क्या कहते हैं? क्लाइडोमाइनिस नेबिलिस। एक हमने यहाँ पर एक भी यह भी डिस्कस किया था कि एक वर्तमान में एक झील का रंग भी गुलाबी हो गया था, तो वह भी इसी नेबिलिस नामक हरित शैवाल के कारण हो गया था। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। बहुत से लोग यहाँ पर लाल शैवाल लगा देंगे, वो गलत होगा। जो नेबलिस है वह लाल वर्णक होता है और इसे हीमटोक्रोम के कारण उसका रंग रेड होता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही होगा। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर बारह, लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण क्या है? लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण क्या है? लहसुन की जो गंध होती है वह किसके कारण होती है? गंधक का यौगिक। गंधक किसे कहते हैं? सल्फर को। तो सल्फर का एक यहाँ पर यौगिक पाया जाता है जिसके कारण उसका जो हमें स्मेल आती है लहसुन की, सल्फर के कारण आती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर तेरह, हाइड्रोपोनिक्स क्या है? यह RRB Allahabad UPPCS mains special GS second paper का क्वेश्चन है। हाइड्रोपोनिक्स क्या है? तो हाइड्रोपोनिक्स किसे कहते हैं? मृदा विहीन पादप। जो ऐसे पादप, ऐसे पौधे जो मृदा विहीन उगते हैं उन्हें कहते हैं हाइड्रोपोनिक्स। इस प्रकार की कृषि प्रणाली में पेड़ पौधे को बिना मिट्टी के ही उगाया जाता है। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में से कौन सा सरसों के तेल में सामान्यतः मिलावट के लिए प्रयोग किया जाता है? है SSC JE UPPCS mains 2008 का क्वेश्चन है, मोस्ट रिपीटिंग क्वेश्चन है। सरसों के तेल में सामान्यतः मिलावट के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पोस्ता के बीज। ठीक है, पोस्ता कहाँ की फसल है? बेसिकली मैक्सिको की, और इसके फलस्वरूप मिलावट से ड्रॉप्सी नामक महामारी फैल जाती है। बहुत ही जहरीली चीज है यह। यह यूपी पुलिस एग्जाम और उत्तराखंड यूडीए प्री 2013 का क्वेश्चन है। यहां पर पूछा गया था एक बीज के अंकुरण के लिए निम्न में से कौन सी तीन परिस्थितियां सर्वाधिक महत्वपूर्ण हैं? कौन कौन सी चीजें सबसे अधिक महत्वपूर्ण हैं? पानी, उचित तापमान और ऑक्सीजन। तो यह तीनों चीजें कहां पर मिल रही हैं हमें? ऑप्शन नंबर बी पर।
ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 16, लैग हीमोग्लोबिन पाई जाती है। बिहार जेई, यूपीपीसीएस और जीएस सेकंड 2005 का क्वेश्चन है। लैग हीमोग्लोबिन किसमें पाई जाती है? तो राइट आंसर है लेग्यूम मूल ग्रंथि में। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। आइए आपको मैं डिटेल से बता दूं। डियर एस्पायरेंट, खेतों के जो फलीदार पादप होते हैं जैसे सेम, मटर, सोयाबीन, मूंगफली, उन्हें उगाने के लिए उनकी उर्वरता बनी रहती है। जिस प्रकार से हम अगर ये चीज़ें उगा रहे हैं तो खेत की पादप क्षमता बनी रहेगी, उत्पादन क्षमता बनी रहेगी। तो डियर एस्पायरेंट, इसे लेग हीमोग्लोबिन नामक एंजाइम जो होता है इनकी गांठों में होता है, उस वर्णक पाया जाता है जिससे नाइट्रोजन का अपचयन क्रिया होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर लेग्यूम मूल ग्रंथि में नाइट्रोजन का अपचयन होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 17, रेशम कीट जिस पर पनपता है वह क्या है? तो रेशम का कीट किस पर पनपता है? सहतूत की पत्तियों पर। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। रेशम का कीट किस पर पनपता है? सहतूत की पत्तियों पर। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही हो जाएगा। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 18, यूपीएसआई उत्तराखंड पीसीएस 2003 का क्वेश्चन है। सिनकोना पौधे किस भाग से कोनैन प्राप्त किया जाता है? कोनैन क्या है? एक प्रकार का कीटनाशक है। कोनैन का प्रयोग हमने अपने डे टू डे लाइफ में भी किया होगा। सिनकोने नामक पौधे से होता है या किस भाग से मिलता है? बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, बार बार आपको मोस्ट रिपीटिंग क्वेश्चन है। तो राइट आंसर इसका तने की छाल से, तो ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही हो जाएगा। ये रहा आपकी स्क्रीन पर question number 19, UPPSC assistant forest conservator का क्वेश्चन है। पौधों में गंधक की कमी के कारण सर्वप्रथम कौन से लक्षण प्रकट होते हैं? कहां पर होते हैं यह लक्षण? ऊपरी पत्तियों पर। गंधक की कमी के कारण नई पत्तियों के ऊपरी भाग पर यह प्रकट होते हैं। गंधक की कमी से नई पत्तियों के किनारे कैसे हो जाते हैं? पीले पड़ जाते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऊपरी पत्तियों पर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 20, सहज प्रणाली का परिवर्धन निम्न में से कौ-, कौन सा होता है? SSC GD का क्वेश्चन है, बीपीएससी प्री 2015 का भी क्वेश्चन है। सहज प्रणाली का परिवर्धन निम्न में से कौन सा होता है? तो राइट आंसर है डियर एस्पायरेंट यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, प्रणाली का स्वपोषी क्रिया। आइए मैं आपको समझा दूं इस क्वेश्चन के बारे में। सहज प्रणाली का परिवर्धन एक स्वपोषी क्रिया, अर्थात वह स्वतः ही अपने आप का पोषण करती है, सहज प्रणाली। और जो अपने भोजन का निर्माण स्वयं कर लेते हैं उन्हें स्वपोषी कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, प्रणाली का स्वपोषी क्रिया सहज प्रणाली का परिवर्धन कहलाता है। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 21, मां पौधे की भांति पौधा मिलता है। जो उसका मातृ पौधा है उसके लक्षण अपनी संतानों में शत प्रतिशत मिलते हैं। यह किसमें होता है? बीजों और तना काट से, दोनों से ही। चाहे आप बीज लगा दें चाहे तना काटने से, जो पौधा होगा वो अपने मातृ पौधे के जैसा होगा। इस प्रकार पौधे में बीज एवं तना काट द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 22, इंसुलिन प्राप्त होता है। इंसुलिन किससे प्राप्त होता है? इंसुलिन किसके लिए यूज होता है? डायबिटीज के लोगों के लिए। डायबिटीज के लोग जो इनका पेनक्रियास काम करना बंद कर देता है, लैंगरहैंस की दीपिकाओं से इंसुलिन बनता है, जब यह काम करना बंद कर देता है तो इंसुलिन मिलता है डहेलिया की जड़ों से। डहेलिया नामक पौधे की जड़ों से इंसुलिन प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही है। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 23, पौधे द्वारा ली गई विकीर्ण ऊर्जा निम्न परिणाम देती है। तो राइट आंसर हो जाएगा जल का प्रकाश अपघटन। राइट, अब मैं आपको राइट आंसर समझा दूं। पौधे द्वारा ली गई विकीर्ण ऊर्जा का परिणाम जल का प्रकाश अपघटन होता है। अर्थात क्या होता है, जल के अपघटन के द्वारा जल एच टू ओ के मॉलिक्यूल्स में टूट जाता है। क्या क्या बनता है, हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन क्या है बेसिकली एक इलेक्ट्रॉन कैरियर, और जो प्रकाश संश्लेषण के में भाग लेता है। इसलिए पौधे के लिए प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए सूर्य का प्रकाश अति आवश्यक हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही हो जाएगा। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 24, मच्छर कॉइल में प्रयोग होने वाली पायरेथिन कहां से प्राप्त होती है? तो कहां से प्राप्त होती है? झारखंड पीसीएस का क्वेश्चन है या यूपी पीसीएस में भी आ चुका है, 2005 में यूपी पीसीएस में भी आया था। और पायरेथेरिन नामक पदार्थ जो मच्छर मारने की दवा के रूप में प्रयुक्त होता है, यह गुलदाउदी तथा गेंदा के पुष्प से प्राप्त होता है। यह क्या है बेसिकली एक बीजीय पौधा इनका होता है जिनमें सामान्यतः एक पत्रीय बीज पाया जाता है। भारत में सर्वाधिक मात्रा में उत्पादन होने वाला पुष्प कौन सा है? गेंदे का पुष्प। तो राइट आंसर हो जाएगा एक बीजी पौधा। राइट आंसर है ऑप्शन ए। ये रहा हमारा आज की स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 में हमें सही सुमेलित करना था। तो अदरक क्या है? प्रकंद है।